गाजेबाद विकास प्रादीकरण ने स्कीम लॉंच करी है प्लोटों की जिसमें की निलामी से प्लोट सेल होंगे आप GDA की वेबसाइट पर जाकर के सारा डिटेल देख सकते हैं जैसे कि इंद्रापुरम, गोविंद्पुरम का CP ब्लॉग, मदुबन बापुधाम में, स्कूल और नर्सिंग होम के भूखंड, अभी एक सुनहरा अफसर है काजेबाद में जमीन खरीदने का पिछले साल बोली में लोगों ने बढ़ चल कर हिस्सा लिया था, पिछले साल लोगों ने GDA से फॉर्म लिये थे, फिर उसमें एक एफिडेविट भी बना करके लगाया था, और फिर डिमांड राफ्ट बनाना होता है, डिमांड राफ्ट GDA में जमा होता है बोली के टाइ पर और जब वो डिपाुजिट हो जाता है तो फिर आप बोली में पार्टिसिपेट कर सकते हैं इससाल किस तरीकी से बोली होगी उमीद करते हैं कि हिंदी बवन में इसी तरीके से इस साल ही जिस से पिछले साल हुई थी हम देख रहे हैं फिलाल रहिसपुर का एरिया और इससे एक रस्ता गया है अभी अंदर अंदर जो की 45 मिटर वाइड रोड पर पहुच जाएगा और हम पहुच जाएंगे मदुबन बापुधाप स्वन जैन्ति पुरम यह सिटी पार्क के पीछे का हिस्सा है यही वो चौड़ी सड़क है जो सीधे हापूर रोड से लॉटो की तरफ काफी रुजान बढ़ गया है क्योंकि उसका कारण है एक तो रैपिड रेल स्टार्ट हो गई है मेरट तक अब यह जो कॉलनी आप देख रहे हैं यह स्वन जैन्ति पुरम यहां पर है सीपीए स्कूल स्वन जैन्ति पुरम में फॉर्म के साथ 10% प्राइस का डिमांड ड्राफ बना था जो की जीडिये ने डिपॉसित करा लिया था बोली के टाइम पर और फिर आउक्षन में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं स्वन जैन्ति पुरम की भी डिमांड अच्छी है कि देखिए यहां पर कॉमरिशियल बनने लग गया है पिछले साल बोली में यहां पर प्लॉट थे स्वन जैन्ति पुरम में तो लोगों ने बर्चन के हिस्साल यह आप प्लॉट्स लिए इसी तरीके से उमीद करते हैं इस साल भी जो बोली के प्लॉट होंगे उसमें लोगों का रुझान अच्छा रहेगा तो डाइरेक्ट अथॉरिटी से खरीदने का आपके पास एक यह गोल्डन चांस है नहीं तो रीसेल में प दूबन बापुधाम और गोविंद्पुरब तीनों कॉलोनी बिल्कुल सटी हुई है गौर होम के फ्लैट्स के पास में सीपी ब्लॉक अभी हम देखेंगे यह देखिए गौर होम के फ्लैट है अगर आप गाजेबात के लिए नए हैं तो देखिए यहां पर फ्लैट्स की पर इस चौड़ी सड़क से जुड़ा हुआ है एट लगे हुए है लेकिन उसको सीपी क्यों का आ गया यह मुझे नहीं समझ में आया आज तक तो यह हापुड रोड से यह जो देख रहे हैं चौड़ी सड़क हापुड रोड सीधे गोविंद्पुरम वाली यह सड़क कोविंद्पुरम का बसड़ा है यह देखिए बिजली का रहा है अब हम सीपी ब्लॉक में आने ही वाले हैं इसके सामने बहुत बड़ा पार्क है देखिए यहां पर यह लिखा हुआ है सीपी अब यह गेट इन्होंने बंद कर रखा है कि देखिए सीपी ब्लॉक में इस त लिस्ट में देखना पड़ेगा लेकिन बहुत ही सुन्दर ब्लॉक है यह सीपी ब्लॉक में देखिए कितने सुन्दर घर बने हुए हैं और जो यह प्लॉट खाली पड़े हैं इन में से ही आपको प्लॉट मिल सकता है यहां पर एक पार्क भी है पार्क वैसे हर जगे होता है इस वक्त आप देख रहे हैं सीपी ब्लॉक यह देखते हैं सीपी ब्लॉक का पार्क और पार्क के चारो तरफ यह घर बने हुए गेटिड कॉलोनी है पहचान के लिए पानी की टंकी के पास में है यह सीपी ब्लॉक के पास में पढ़ता है स्कूल मार्केट अभी मैं आप लोकेशन एकदम टॉप यह गोविन्पुरम का एक बहुत अच्छा एरिया डी ब्लॉक के पास यह भी सीपी ब्लॉक के पास में पढ़ता है और निलाम निलामी में लेने का ये फायदा रहता है, कि आपको सारा पैसा एक साथ नहीं देना है, 10% डिजर प्राइस, फिर शायद 15% और, तो आप धंग से डिटेल देख लीजेगा, तो इसलिए भी लोग निलामी में डायरेक्ट GDA से प्लॉट लेना चाहते हैं, और ऑक्षन में भी वो ही प्लॉट ले पाएगा, जो पूरे मन से प्लॉट लेने के लिए जाएगा, ऐसा क्योंकि पुरानी जो पहले निलामी हुई हैं, उनमें देखा गया है, जो महंगा सोच करके छोड़ देगा, वो नहीं ले सकता, इस वक्त आप देखिए, यह पूरा गोविनपुरम का एरिया है, यहाँ पर सिगनेचर स्ट्रीट मॉल है, देखें यह विजन होता है, पिछली बार भी लोगोंने यही सोचा था कि अगर हम लॉट कुछ महंगा ले रहे हैं, तो मार्केट रेट जब तक भढ़ जाएगा, और ऐसा हो गया, तो जो 10% रुपिया देना था, बाकी देखिए आपकी चॉयस है, विडियो चैनल इस नौट रिस्पॉंसिबिल फोर एनी प्रोफिट और लॉस, आप अपना डिसीजन खुद लीजिया, आपको लेना है कि नहीं कहीं पे जगए, तो गोविनपुरम का एर MSS Bliss एक बिल्डिंग है, तो देखें मैं आभी आपको यहीं बता रहा था, कि आपको फ्लैट भी नहीं मिल पाएगा, गौर होम के जो फ्लैट है, वहाँ पे शायद आपको फ्लैट ना मिल पाए, लेकिन प्लॉट आप खरी सकते हैं, और पिछली साल जब बोली लगी थी, तो हुआ था ऐसा, कि अलग-अलग प्लॉट के लिए आपको अलग-अलग डिमांड राफ्ट बनवाना पड़ा था, जिस प्लॉट के लिए आप डिमांड राफ्ट बनवाएंगे, उसी प्लॉट की बोली में आप बैठ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि मान लीजे, CP ब्लॉट मे आप बोली जब ही लगा पाएंगे, जब आप उनके लिए अलग-अलग फॉर्म ले और आप अलग-अलग डिडी बनवाएंगे, ऐसा मुझे लगता है, शायद पिछले साल ऐसा हुआ था, बाकी आप खुद एक्सप्लोर कर लिजेगा, ऐसा नहीं है कि आप एक डिडी बन लेंगे, तो आप पहुच जाएंगे स्वन जयनतिपुरम और यह सीरी सड़क जा रही है, मदुबन बापुधाम, तो यह पीछे की तरफ जा रही है, हापुड रोड जिस पे पड़ेगा, सीपी ब्लॉक जिसका होना है, और आप देख सकते हैं, आगर आपको सीपी ब्लॉ जा रहा है, आउक्षन में नहीं मिल पाया, तो आप स्वन जयनतिपुरम या मदुबन बापुधाम की तरफ भी आप मूव कर सकते हैं, यह एफ ब्लॉक है, मदुबन बापुधाम का, जो कि बिलकुल गोविंदपुरम के पास में है, यह सीधी सड़क जा रही है, सीपी ब ब्लॉक, तो एफ ब्लॉक में मिलेगा आपको 90 स्क्वाइर मीटर, यानि की 108 गज, 60 स्क्वाइर मीटर, यानि की 72 गज, यहां भी बहुत मकान बनते जा रहे हैं, तो एफ ब्लॉक की अच्छी डिमांड, यह देगे 40 फुटा सड़क है, घर यह बना हुआ है,